दोस्तों, GS VAANI में आप सभी का स्वागत है। और जैसा कि भारतीय राज्य व्यवस्था की ये वीडियो मैं लेके आ रहा हूँ, आज ये नौवीं वीडियो है आपकी। तो मौलिक अधिकारों से संबंधित जो प्रश्न संभावित थे या जिस प्रकार से प्रश्न बन सकते हैं, अब बनने तो हर आर्टिकल पे बनने हैं, लेकिन एक दिखाना था किस तरह के प्रश्न बनते हैं और उनका समाधान किस तरह किया जाएगा, मैंने दे दिया था। इस वीडियो में हम डिटेल में देखेंगे जो बचे आर्टिकल हैं। तो ये एक पार्ट और बना सकता हूँ इसका वीडियो का, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी, थोड़ा सा चीज़ों को समझाना पड़ता है चीज़ें एलिबरेट करने के लिए, तो उनको थोड़ा थोड़ा ब्रीफ करते चलेंगे। अब यहाँ हम बढ़ते हैं मौलिक अधिकारों को और एक एक मौलिक अधिकार को देखते चलेंगे। यहाँ पे हम सामान्यतया समानता का अधिकार जो है आपका अनुच्छेद 14 से 18 तक जो है उसी के बारे में हम देखने वाले हैं। तो पहला समानता का अधिकार यहाँ है हमारा पहला, और इसमें अनुच्छेद 14 देखते हैं क्या कह रहा है। भारत के राज्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति को विधि के समक्ष समता से या विधियों के समान संरक्षण से समान संरक्षण से वंचित नहीं किया जाएगा। अनुच्छेद 12 और 13 हम पहले देख चुके हैं, इसलिए अब हम यहाँ 14 से ही डायरेक्ट स्टार्ट किए हैं। तो बाकी चीज़ें तो समझ में आ ही रही हैं। सामान्य है कि भारत के राज्य क्षेत्र में, भारतीय सीमा में जहाँ तक भारत की संप्रभुता है उसके सीमा में किसी भी व्यक्ति को कानून के समक्ष किसी भी प्रकार की समानता से वंचित नहीं किया जाएगा, मतलब उसके साथ किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा, जो संविधान के नियमों के अनुकूल है वही कार्य किया जाएगा। अपवाद स्वरूप राष्ट्रपति और राज्यपाल हैं, तो हम अपवाद बाद में देखेंगे। पहले यहाँ देख लेते हैं, दो शब्द ऐसे हैं जो आपको थोड़ा अजीब लग सकते हैं या जिनको समझने की दरकार है। एक है विधि के समक्ष समता और विधियों के समान संरक्षण से है, ठीक। तो यहाँ एक चीज़ और समझने की बात है कि समानता शब्द जो है यहाँ पे, यहाँ अनुच्छेद में जो संविधान वर्णित है समता शब्द इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। तो समानता और समता, जैसे मान लीजिए कि आपके पास, मान लीजिए कि आप पेरेंट हैं और दो जो है बच्चे हैं आपके पास, दो बच्चे हैं, आप उनको भूख लगी, आप खाना दे रहे हैं, तो आपके पास चार रोटियां हैं, तो आपने दो रोटी एक को दे दिया, दो रोटी एक को दे दिया, ये तो समानता हो गई। लेकिन यहाँ बात समता की हो रही है। समता क्या होगा? समता ये है कि जिसको जितनी आवश्यकता है उसकी आवश्यकता के अनुसार उसे चीज़ें मिलनी चाहिए। मान लीजिए कि एक को तीन रोटी की ज़रूरत है, दूसरे को दो की ही ज़रूरत है, तो आप ज़बरदस्ती उसको दो मत दीजिए, ज़बरदस्ती तीन मत दीजिए, ठीक है, जितनी उसकी आवश्यकता है उतनी ही दीजिए। तो ये क्या कहेगा, ये समता कहलाएगा। तो यहाँ पर ये समानता और समता थोड़ा सा हम संक्षिप्त में देखें। अब हम आते हैं अपने मेन मुद्दे पे, विधि के समक्ष समता और विधियों के समान संरक्षण से क्या तात्पर्य है।
ये देखते हैं अलग अलग चीज़, जैसे विधि के समक्ष समता क्या है, पहले ये देख लेते हैं, ठीक है। तो विधि के समक्ष समता ए में देख रहे हैं और बी में हम देख रहे हैं विधियों के समान, विधियों का समान संरक्षण। तो पहला देखते हैं, सभी एक समान हैं, किसी भी व्यक्ति को विशेषाधिकार नहीं है। ये विधि के समक्ष समता दिखाता है कि प्रत्येक व्यक्ति समान है, किसी को कोई विशेष अधिकार प्राप्त नहीं है। विधियों के समान संरक्षण की बात करें तो इसमें क्या होता आता है, विधि के माध्यम से दिए अधिकारों में समान परिस्थिति में समान व्यवहार, ठीक है, यह सकारात्मक है, ठीक है। इसमें क्या क्या है कि विधि के माध्यम से जो भी अधिकार दिए गए हैं समान परिस्थितियों में उनका समान रूप से व्यवहार किया जाएगा। परिस्थितियां अगर विशेष बनती हैं तो व्यवहार में विशेषता लाई जा सकती है। इसको हम आगे समझेंगे, अभी इतना ही समझ लीजिए। दूसरा पॉइंट इसी में आ रहा है विधि के समक्ष समता में कि कानून या विधि के समक्ष सभी व्यक्तियों के साथ समान व्यवहार किया जाए, ऐसा कहा जा रहा है। इससे क्या होगा, विधि के समक्ष समता स्थापित होगी कि कानून या विधि के समक्ष सभी व्यक्तियों के साथ समान व्यवहार किया जाना चाहिए, कोई असमान व्यवहार नहीं होना चाहिए। विधियों का समान संरक्षण क्या कहता है, समान विधि के तहत सभी व्यक्तियों के लिए समान व्यवहार होना चाहिए बिना किसी भेदभाव के, ठीक है। विधि के समक्ष समता में क्या आते हैं अगला, कोई व्यक्ति चाहे अमीर हो, गरीब हो या अधिकारी हो, सामान्य विधि से बढ़कर कोई नहीं है। जबकि विधियों के समान संरक्षण क्या गया है कि समान के साथ समान व्यवहार, जैसा कि बोला ही जा रहा है। और विधि के समक्ष समता में यह नकारात्मक संदर्भ में है। विधियों के समक्ष समता जो है ये नकारात्मक संदर्भ में है कि ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, ये चीज़ें कहा गया है। जबकि विधियों के समान संरक्षण में क्या है, सकारात्मक संदर्भ में है। इसमें कहा जाए ऐसा ही होना चाहिए, ठीक है। इसमें क्या कहा गया कि ऐसा ही होना चाहिए, इसमें कह रहा है ऐसा नहीं होना चाहिए, किसी के साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए, कोई विशेषाधिकार नहीं होगा। और इसमें क्या होता है, इसमें कहलाता है कि सभी के साथ समान व्यवहार होगा। तो ये सकारात्मक और नकारात्मक संदर्भ में देख लिए। अब यहाँ एक चीज़ देखते हैं, अपवाद स्वरूप क्या है। जैसे सभी के साथ समान व्यवहार तो किया ही जाना चाहिए, इसके अलावा दो अपवाद होते हैं, राष्ट्रपति और राज्यपाल, ठीक है। ये व्यक्ति अपवाद होते हैं, ये एक पद है, संवैधानिक पद है, तो इनके लिए कुछ जो है छूट प्राप्त होती है, कुछ इन्हें विशेषाधिकार दिए जाते हैं इनके पद के कर्तव्यों के निर्वहन के लिए। तो इसमें क्या होता है कि जो राष्ट्रपति राज्यपाल अपने पद पर बैठे हैं, दायित्वों के खिलाफ या संबंध में किसी भी न्यायालय में कार्रवाई नहीं की जा सकती उनके खिलाफ, ठीक है। अगर वह कोई ऐसा कार्य कर देते हैं जो कि न्यायालय वाद योग्य है या जिसकी सुनवाई की जानी चाहिए, तो उनको ऐसे कार्यों के लिए न्यायालय से सम्मन नहीं किया जा सकता, ठीक है। इन्हें यह विशेषाधिकार अनुच्छेद 361 के अंतर्गत प्राप्त है। अनुच्छेद 361 के अंतर्गत इनको यह विशेषाधिकार दिया गया है राष्ट्रपति और राज्यपाल को।
और कौन है? विदेशी राजनयिक, जो राजदूत किसी विदेश देश का है, हमारे यहाँ है, उसके द्वारा कोई ऐसा कार्य किया जाता है। शासकों, जो राज्यपाल वगैरह हैं या जो सचिव स्तर के अधिकारी हैं, संयुक्त राष्ट्र उनकी एजेंसियों को भारतीय न्यायालयों में किस सिविल अथवा आपराधिक अधिकारिता से मुक्ति प्रदान की गई है। भारत में सांसदों को और विधायकों को क्रमशः सांसदों को अनुच्छेद 105 के तहत विशेषाधिकार प्राप्त है, यानी कि वे संसद में किसी भी प्रकार कुछ भी बोल सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं, उनके खिलाफ किसी प्रकार की कार्रवाई नहीं की जा सकती। और विधायकों को अनुच्छेद एक सौ चौरानवे, अनुच्छेद एक सौ चौरानवे के तहत विशेषाधिकार प्राप्त है। ठीक है, वे किस सांसद, इसमें क्या कहा है कि संसद में या विधायिका में जो भी उन्हें कही गई किसी भी बात के लिए न्यायालय के प्रति जवाबदेह नहीं होना है कि इन्होंने ऐसा क्यों कहा, इन्हें न्यायालय में बुलाया जाए, इनके खिलाफ समन जारी किया जाए, ऐसा नहीं किया जा सकता। क्यों? क्योंकि इन्हें विशेषाधिकार प्राप्त है और यह किसी भी तरह से अनुच्छेद चौदह का उल्लंघन नहीं करता है। तो ये जानना थोड़ा आवश्यक है। और हाँ, अनुच्छेद तीन सौ इकसठ क, अनुच्छेद तीन सौ इकसठ क में मीडिया को यह स्वतंत्रता प्राप्त है। ठीक है, यानी कि मीडिया कुछ भी कहने के लिए स्वतंत्र है अनुच्छेद तीन सौ इकसठ क के तहत, उस वहाँ समता के अधिकार का उल्लंघन नहीं माना जाएगा किसी तरह का। अब देखते हैं अनुच्छेद पंद्रह, इसमें क्या कह रहा है कि यहाँ दो शब्द ध्यान रखिएगा, पहला केवल और दूसरा विभेद। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्योंकि ये विशेष शब्द हैं, इनकी विशेष परिभाषा है, थोड़ा इसके बारे में हम देखेंगे। अनुच्छेद पंद्रह कह रहा है केवल धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध किया जाता है। ठीक है, प्रतिषेध करता है मतलब उपरोक्त आधारों पर किसी भी व्यक्ति से, किसी भी व्यक्ति से कोई विभेद नहीं किया जाएगा। ठीक है, किसी भी व्यक्ति से विभेद नहीं किया जाएगा उपरोक्त आधारों पे। ठीक है, अब इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं कैसे। इसमें हालांकि पांच उप क्लॉज जोड़े गए हैं, पांच उपभाग इसके हैं, वे कौन-कौन से हैं ये देख लेते हैं थोड़ा-थोड़ा करके। जैसे पंद्रह एक में कह रहा है, पंद्रह एक में क्या कहा गया है, राज्य को आदेश दिया गया है कि केवल धर्म, मूलवंश, लिंग आदि जा, जाति, जन्म स्थान आदि के आधार पर कोई विभेद नहीं करेगा किसी के साथ। ठीक है, हालांकि प्रतिषेध में कंपनी, प्राइवेट कंपनी पर लागू नहीं होगा। ठीक है, प्राइवेट कंपनियों पर लागू नहीं होता। इसके अलावा महिलाओं को मातृत्व अवकाश दिया जा सकता है। ठीक है, ये विभेद का उपरोक्त आधार नहीं है। ठीक है, यह लिंग तक सीमित नहीं है। ठीक है, यानी कि ये नहीं कहा जा सकता कि ऊपर तो कहा गया है पंद्रह में कि लिंग के आधार पर भी विभेद नहीं किया जाना चाहिए, तो यहाँ तो महिलाओं को क्यों दिया जा रहा है अधिकार? तो यह लिंग के आधार पर विभेद नहीं है, बल्कि महिलाओं के प्रति, बच्चों के प्रति, बुजुर्गों के प्रति यह एक सहानुभूति के आधार पर अपवाद तैयार किया गया है।
ठीक है, उसके अलावा क्या है, पंद्रह दो में क्या कहा जा रहा है, राज्य के साथ साथ प्राइवेट कंपनियों को आदेश की, पंद्रह दो में प्राइवेट कंपनियों के लिए आदेश की दुकानों, सार्वजनिक स्थानों, होटलों, मनोरंजन स्थल पे। ठीक है, इसके अलावा पूर्णतः या अंशतः राज्य से निधि पोषित जनता के लिए कुआं, तालाब, सार्वजनिक समागम आदि स्थानों पर किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। ठीक है, प्राइवेट कंपनियों को भी लपेट दिया दो में। ठीक है, और यहाँ पर स्पृश्यता की समाप्ति यही जुड़ा हुआ है पंद्रह दो में ही। इसमें क्या है देखिए, कह रहे हैं जैसे मान लीजिए कोई दुकान है, सार्वजनिक स्थल है, कोई कुआँ है, सभा है, तो वहाँ आप किसी व्यक्ति को ये कह के वंचित वहाँ वहाँ से उसे हटा नहीं सकते या उसे आने नहीं दे सकते, किसी प्रकार के उसके प्रवेश को आप रोक नहीं सकते कि तुम इस लिंग, जाति, धर्म, समुदाय से संबंध रखते हो इसलिए तुम यहाँ आने के योग्य नहीं हो। ये पंद्रह दो आपका कह रहा है। ठीक है, अब एक आता है पंद्रह तीन। तो पंद्रह तीन में क्या कहा गया है, इसमें कोई भी बात, अनुच्छेद की कोई भी बात राज्य को महिलाओं और बच्चों हेतु विशेष प्रावधान करने से नहीं रोकती है। पंद्रह तीन में बता दिया गया कि जो भी ऊपर प्रावधान दिए गए हैं पंद्रह में, इनके बावजूद बच्चों और महिलाओं के लिए कोई विशेष प्रावधान अगर राज्य या कानून करता है तो उनको रोका नहीं जा सकता, यानी कि वे कर सकते हैं। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है, एक वर्डिक्ट है, उसमें कहा गया है महिलाओं को प्राप्त प्रसूति अवकाश जो उनको मैटरनल लीव मिलती है, ले, केवल लिंग पर आधारित न होकर विशिष्ट शारीरिक शारीरिक स्थिति पर आधारित है। ठीक है, अब विशिष्ट शारीरिक शारीरिक स्थिति पे है तो आप समझ ही रहे होंगे जब वो प्रेग्नेंट होती हैं तो उस दौरान उनको सामान्य कार्य करने में बहुत सारी समस्याएं आती हैं। इसलिए राज्य का यह दायित्व तो बनता है कि राज्य ऐसी परिस्थितियों को भांप के उनके अनुसार कुछ चीज़ें करे, उनके अनुकूल कुछ चीज़ें करे, जिससे कि वे भी सामान्य रूप से कार्य कर सकें और अपने आप को सुरक्षित रखते हुए। ठीक है, तो राज्य केवल महिलाओं द्वारा संचालित शिक्षण संस्थाओं की भी स्थापना कर सकता है। अब यहाँ भी आप ये नहीं कह सकते कि नहीं ये तो विभेद हो गया, नहीं ये विभेद नहीं हुआ, उनके साथ कुछ विशेष कार्य किए जा सकते हैं। यह पंद्रह तीन छूट देता है इस बात का। ठीक है, यह पंद्रह एक और पंद्रह दो का अपवाद है। ठीक है, अब अगला आता है पंद्रह चार। पंद्रह चार में क्या कहा जा रहा है, पंद्रह चार में है प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा इसे जोड़ा गया था। ये ध्यान रखने वाली बात है, संशोधन ध्यान रखिएगा, पूछ लेता है। प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन के माध्यम से जोड़ा गया। ठीक है, आधार मद्रास राज्य बनाम चंपकम दोराईजी मामले का निर्णय था। ठीक है, राज्य के मेडिकल व इंजीनियरिंग कॉलेज में विभिन्न जातियों समुदायों हेतु कुछ निश्चित अनुपात में स्थानों का निर्धारण करना। ठीक है, तो अब इसमें क्या है, सामाजिक व शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों अनुसूचित जनजाति हेतु विशेष प्रावधान किए जा सकते हैं। ठीक है, तो अगर ये हो कि शिक्षण संस्थानों में प्रवेश वगैरह को लेके अगर किसी स्थान का आरक्षित किया जा रहा है तो यह किसके अंतर्गत किया जाएगा, पंद्रह चार के अंतर्गत किया जाएगा। यह भी पंद्रह एक और दो का दूसरा अपवाद देखने को मिल रहा है। अब और देखते हैं आगे क्या है, तिरान पंद्रह पाँच अब देख लेते हैं। ठीक है, पंद्रह पाँच में क्या है, तिरानवेवां संविधान संशोधन हुआ था 2005 में और पंद्रह पाँच जोड़ा गया। इसमें क्या कहा गया, किसी भी शैक्षणिक संस्थान सरकारी हो या गैर सरकारी हो, नामांकन हेतु पिछड़े वर्गों के लिए विशेष प्रावधान की व्यवस्था की जा रही है। ठीक है, अपवाद में क्या है, अल्पसंख्यक शिक्षण संस्थान या निजी शिक्षा संस्थाएँ इसमें शामिल नहीं है। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में अशोक कुमार बनाम भारत संघ 2008 में इसे वैध ठहरा है, मतलब इसे अवैध नहीं किया जा सकता, उनके लिए कुछ विशेष प्रावधान किए जा सकते हैं। तो ये रहा। अब हम थोड़ा सा यहाँ केवल और विभेद समझ लेते हैं, जो पहले मैंने बोला था। तो ये जो दो शब्द हैं, विभेद का अभिप्राय क्या है ये देख लेते हैं। इसका अभिप्राय है किसी के विरुद्ध विपरीत मामला या अन्य के प्रति उसके पक्ष में न रहना। ठीक है, समझ आ रहा है, किसी के विरुद्ध विपरीत मामला या अन्य के प्रति उसके पक्ष में न रहना, किसी भी प्रकार से पक्षपात आप नहीं कर सकते। और केवल क्या कह रहा है, इसका अभिप्राय है अन्य आधारों पर मतभेद किया जा सकता है, जो अभी तक मैं आपको बताते आ रहा हूँ पंद्रह दो तीन चार पाँच तक, कि कोई अन्य आधार बना के विभेद किया जा सकता है लोगों से, वह बच्चों से भी किया जा सकता है, अल्पसंख्यकों से भी किया जा सकता है और महिलाओं से भी किया जा सकता है, बुजुर्गों से भी किया जा सकता है विभेद। ठीक है, तो ये यहाँ पे विभेद और केवल का हमने अर्थ समझ लिया सामान्यतया। अब आगे बढ़ते हैं अनुच्छेद सोलह। सोलह क्या कह रहा है, ये भी थोड़ा विशेष है, काफ़ी इस पे जो विवाद रहता है। लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता। ठीक है, अब लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता क्या होगी, यहाँ देख लेते हैं। अपवाद इसके भी मौजूद हैं, लेकिन पहले हम इसके विषय में डिटेल में थोड़ा देख लेते हैं। तो ये कह रहा है, राज्य के अधीन किसी पद पर नियोजन या नियुक्ति से संबंधित विषयों में सभी नागरिकों के लिए समान अवसर की समता होगी। ठीक है, समान अवसर की समता होगी, किसी भी नागरिक के साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता या केवल धर्म, वंश, जाति, लिंग, जन्म का स्थान या निवास के स्थान के आधार पर राज्य के किसी भी रोजगार एवं कार्यालय के लिए अयोग्य नहीं ठहराया जा सकता। ठीक है, ये सारे प्रावधान इसमें किए गए हैं। ठीक है, ये आपने समझ लिया। इसमें कुछ कुछ अपवाद भी जुड़े हुए हैं, तो वे अपवाद क्या हैं इनको देख लेते हैं कि संसद किसी विशेष रोजगार के लिए निवास की शर्त आरोपित कर सकती है। ठीक है, जैसे आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, यह व्यवस्था, हालांकि इसके अतिरिक्त वो व्यवस्था है उनकी, लेकिन हम ऐसा समझ सकते हैं जैसे ये कहा जाता है कि अगर मान लीजिए कि आर्मी में भर्ती हो रही है और वो गोरखा रेजिमेंट के लिए हो रही है, तो उसमें हाइट का कुछ या वहाँ निवास स्थान संबंधी वो रख दिया जाता है कि यहाँ का आपका निवासी होना ही चाहिए या इस समुदाय से होना ही चाहिए, तो यह किसी भी प्रकार के अनुच्छेद 16 का उल्लंघन नहीं माना जाएगा। ठीक है, या फिर ये होता है राज्य की नियुक्तियों के आरक्षण की व्यवस्था कर सकता है या किसी पद को पिछड़े वर्ग के पक्ष में बना सकता है जिनका कि राज्य में समान प्रतिनिधित्व नहीं है। ठीक है, तो ये समझने वाली बात है कि अगर ऐसा लगता है कि कोई वर्ग ऐसा है उसका प्रतिनिधित्व पर्याप्त नहीं है उसकी जनसंख्या के आधार पर, तो ऐसा राज्य सरकार के हाथ में अब दे दिया गया है कि वह इसका निर्धारण करे और उन्हें उचित आरक्षण देकर उन्हें उनके प्रतिनिधित्व को बढ़ाए। तो यह व्यवस्था 16(4 में की गई है, संविधान के अनुच्छेद 16(4 में ऐसा किया गया है। ठीक है, ये राज्य के अधीन की बात की गई है। उसके अलावा एक 16(5 का भी अपवाद है, उसमें क्या कहा गया, किसी धार्मिक या सांप्रदायिक संस्था में किसी पदाधिकारी सदस्य की नियुक्ति में किसी विशिष्ट धर्म के व्यक्ति को वरीयता देने से नहीं रोकती है। ठीक है, ये ऐसा प्रावधान भी इसमें किया गया। हालांकि ये बड़ा ही विवादित विषय रहा है। ठीक है, इसमें बहुत सारे विवाद रहे हैं शुरू से ही। जैसे इसके संदर्भ में आ, ये जो है आया कि 16(4 में पिछड़ा वर्ग कौन है, इसका कैसे निर्धारण किया जाएगा। तो प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग, जो प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग बनाया गया वह बनाया गया जो है काका कालेलकर की अध्यक्षता में। ठीक है, ये पूछा जा सकता है तो काका कालेलकर, ठीक है, काका कालेलकर कालेलकर की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया कि, और इन्होंने सारी चीज़ें पता करके कौन पिछड़ा वर्ग में कितने परसेंट आबादी क्या कैसे, इसको राष्ट्रपति को रिपोर्ट सौंप दिया था। हालांकि राष्ट्रपति द्वारा इनकी अनुशंसाओं को खारिज कर दिया गया था। उसके पश्चात क्या होता है कि उन्नीस सौ उन्यासी में, 1979 में द्वितीय पिछड़ा आयोग का गठन किया जाता है। ठीक है, इसमें बीपी मंडल की अध्यक्षता में किया है। इसीलिए देखिए बिहार या यूपी की राजनीति में मंडल कमंडल की राजनीति की बात ही बार बार चर्चा आती है, तो यही वो मंडल है, इन्हीं की रिपोर्ट आती है। और इस आयोग का कार्य था सामाजिक व शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े वर्ग की पहचान करना। तो 1980 में इसने अपना रिपोर्ट सौंप दिया और जाति को पिछड़ापन का आधार माना गया और नौकरियों में 27% आरक्षण की बात की गई। ठीक है, और उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ नब्बे में बीपी सिंह की सरकार थी जो इसको लागू कर दिया उन्होंने उस समय। ठीक है, उन्नीस सौ इक्यानवे में पीवी नरसिम्हा राव द्वारा आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग, जो आज आपका ई डब्ल्यू एस वाले हैं, ठीक है, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन जो है, तो उस समय ई डब्ल्यू ई बी सी कहा जाता था इनको, ठीक है, ई बी सी। ठीक है, तो इसमें क्या है कि आर्थिक रूप से पिछड़ा जो वर्ग था इसमें ज़्यादातर उच्च जातियाँ दस परसेंट आरक्षण देने की घोषणा उस समय किया गया।
नरसिम्हा राव के द्वारा दस प्रतिशत आरक्षण की बात की गई, जो वर्तमान में लागू हो चुका है। उच्चतम न्यायालय द्वारा इसे अवैध घोषित कर दिया गया था उस समय के लिए, ठीक है। उसके बाद इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ का उन्नीस सौ बानवे मामला आता है। मंडल केस में आरक्षण के मुद्दे पर उच्चतम न्यायालय ने फैसला दिया। कुछ लोग गए उसके खिलाफ तो उसने फैसला दिया, और ये इसलिए बताया बहुत विवादित है क्योंकि इस पर हमेशा कुछ न कुछ डिबेट चलता। अभी हाल फिलहाल में ये सुप्रीम कोर्ट फिर मैटर गया था, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा आरक्षण मौलिक अधिकार नहीं है। आरक्षण देने के पीछे तर्क होता है कि एक वर्ग को उसका प्रतिनिधित्व नहीं है समाज में बराबर हर जगह, उस पर एक प्रतिनिधित्व को, उसके विकास को आगे करने के लिए उसको यह प्रावधान किया गया है। यह टेम्परेरी है, अस्थायी है, ना कि परमानेंटली कोई व्यवस्था है। तो उन्नीस सौ बानवे में क्या कहा गया? आरक्षण की व्यवस्था समानता की विरोधी नहीं है। उन्नीस सौ बानवे में कहा गया आरक्षण का आधार जाति को बनाया जा सकता है। इसके अलावा क्रीमी लेयर अर्थात पिछड़ी जातियों के साधन संपन्न तबके को आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। अभी मैंने क्रीमी लेयर को परिभाषित किया है, आगे समझाया है क्रीमी लेयर क्या है, ठीक है। और आरक्षण की अधिकतम सीमा पचास प्रतिशत होगी, हालांकि आज कुछ राज्य पार कर चुके हैं इसे। पदोन्नति में आरक्षण लागू नहीं, ठीक है। बैकलॉग का कैरी फॉरवर्ड नहीं होगा। अब बैकलॉग क्या है इसको भी आगे हम समझ रहे हैं अभी, ठीक है। आरक्षण की व्यवस्था का न्यायिक पुनरावलोकन हो सकता है, ये सारा उन्नीस सौ बानवे में कोर्ट द्वारा दिया गया। और फिर समय समय पे बहुत सारे लोग इस पे कोर्ट जाते रहते हैं और उसमें ये बदलाव किया जाता रहता है, तो हम उस पर नहीं जाते हैं। हालांकि आप बराबर अपडेट रहिए, जो, जो है नए कोर्ट में केस आते हैं उन पे जो जजमेंट आता है उन सबको लेके ज़रूर जो है अवेयर रहना चाहिए। तो चलिए पदोन्नति में आरक्षण की बात देख लेते हैं, उसके बाद क्रीमी लेयर देख लेते हैं, फिर बैकलॉग। तो इसमें क्या किया गया कि सतहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे में सोलह चार क जोड़ा गया। व्यवस्था की गई कि अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए पदोन्नति में आरक्षण किया जाएगा, ठीक। पचासीवां संविधान संशोधन 85 संशोधन 2001 में किया गया, 2001 में किया गया पचासीवां संविधान संशोधन। तो अब इसमें क्या किया गया, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण के तहत प्रोन्नति के मामले में परिणामी ज्येष्ठता की व्यवस्था लागू की गई, ठीक, अनुच्छेद सोलह चार क में, ठीक। तो ये हो गया। अब देखते हैं पदोन्नति, अब देखते हैं क्रीमी लेयर। क्रीमी लेयर क्या है? पिछड़े वर्गों के लोगों, वे लोग जो अत्यधिक संपन्न हैं, उन्हें न्यायालय ने क्रीमी लेयर कहा और क्रीमी लेयर को आरक्षण का लाभ नहीं दिया जाएगा। मलाईदार परत आपको अनुवाद कहीं कहीं मिलेगा इसका हिंदी में, तो घबराइएगा मत इस चीज़ से। तो इन्होंने क्या किया कि अगर कोई व्यक्ति क्रीमी लेयर, मान लीजिए जैसे एक एक लाइन मान लिया जाए, एक इनकम की लाइन मान लिया जाए, इसे वर्तमान में आठ लाख है, तो अब मान लीजिए कि किसी व्यक्ति की सालाना इनकम जो है, जो एनुअल उसकी इनकम है, वो मान लीजिए कि आठ लाख है, ठीक है। तो अब आठ लाख के ऊपर जो भी व्यक्ति होंगे उनको क्रीमी लेयर माना जाएगा, ठीक है। और जो नीचे होंगे वे आरक्षण के हकदार होंगे, आठ लाख के ऊपर वाले हकदार नहीं होंगे। ये व्यवस्था क्रीमी लेयर कहलाई। उसके बाद बैकलॉग क्या है? रिक्त सीटों को भरे जाने की योग्यता बैकलॉग है, ठीक है। इसमें कहा गया यदि पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षित पद नहीं भर पाते हैं तो इन पदों को इनके अगले वर्ष के आरक्षित पदों की संख्या से जोड़ दिया जाएगा, ठीक है। और अगर अगले वर्ष तक भी ऐसा नहीं हो पाता तो इन्हें सामान्य श्रेणी में बदल दिया जाएगा। भाई पद कोई खाली तो रहेगा नहीं, क्यों? क्योंकि अगर कोई कार्यालय है, कोई पद है, अगर वह अपनी पूरी क्षमता से कार्य नहीं करेगा तो देश विकास कैसे होगा? तो इसलिए कहा गया कि उसे सामान्य श्रेणी में बदल दिया जाएगा। तो ये बैकलॉग संबंधित बात हो गई। अब आगे बढ़ते हैं, स्पृश्यता का अंत। अब ये क्या चीज़ है? तो यहाँ कह रहे हैं कि अनुच्छेद सत्रह में बात की गई है स्पृश्यता का अंत किया जाना। स्पृश्यता किस तरह से किस रूप में क्या है, तो यहाँ कह रहे हैं स्पृश्यता समाप्त करने की व्यवस्था और किसी भी रूप में इसका आचरण निषिद्ध करता है। अनुच्छेद सत्रह। स्पृश्यता, स्पृश्यता से उपजी किसी निर्योग्यता को लागू करना अपराध होगा जो विधि अनुसार दंडनीय माना जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ें यहाँ बताई गई हैं। संविधान की हिंदी इतनी टफ है, इतनी कठिन शब्दावली इस्तेमाल होती है कि अब क्या ही बताया जाए। आप लोग पढ़िए इसको और सरल से सरल भाषा में, जो लक्ष्मीकांत से सरल किसी ने नहीं लिखा है फ़िलहाल, तो उन्हीं को ज़्यादा फॉलो करते भी लोग हैं। तो अब इसको आगे देख लेते हैं थोड़ा सा क्या क्या व्यवस्था की गई इसमें। उन्नीस सौ छिहत्तर में स्पृश्यता अधिनियम, अपराध अधिनियम उन्नीस सौ पचपन में मूलभूत संशोधन किया गया। इसको नया नाम नागरिकों, नागरिक अधिकारों की रक्षा अधिनियम उन्नीस सौ पचपन दिया गया। इसमें विस्तार कर दंडिक उपबंध सख्त बनाए गए। स्पृश्यता के प्रत्येक प्रकार को समाप्त करते हुए अनुच्छेद सत्रह में व्यवस्था सुनिश्चित की गई है। ठीक है, स्पृश्यता, स्पृश्यता शब्द को न तो संविधान में ही और न ही अधिनियम में परिभाषित किया गया है। ठीक है, हालांकि मैसूर उच्च न्यायालय ने अनुच्छेद सत्रह के मामले में व्यवस्था दी है कि शब्द शाब्दिक एवं व्याकरणीय समझ से परे इसका प्रयोग ऐतिहासिक है। ठीक है, यानी कि यह शाब्दिक संबंध से भी आगे की चीज़ें हैं। क्यों? क्योंकि जो छुआछूत स्पृश्यता है ये बहुत गहराई में और अपने विभिन्न रूपों में मौजूद है। ठीक है, तो इस संदर्भ में कुछ वर्गों के लो, कुछ लोगों को उनके जन्म एवं कुछ जातियों के आधार पर सामाजिक निर्योग्यता की बात करता है। मतलब कुछ लोगों को केवल उनके कुल के आधार पर कि किस कुल में जाति में वो जन्म लिए हैं, उस आधार पर ही उनका बहिष्कार किया जाता है, सामाजिक रूप से अपमानित किया जाता है। ठीक है, ये सारी चीज़ें इस अधिनियम के तहत शामिल की गई हैं और इसे दंडनीय अपराध घोषित किया गया। जन अधिकार सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ पचपन।
इसमें छः माह का कारावास का प्रावधान है और पाँच सौ रुपये दंड या दोनों हो सकता है ऐसे तहत। इसके अलावा क्या है, जो व्यक्ति इसके तहत दोषी करार दिए जाएंगे उसे संसद या राज्य विधानमंडल के चुनाव के लिए अयोग्य करार देने की भी व्यवस्था की गई है। अब इसमें अयोग्यता के बहुत सारे मानदंड बता दिए गए हैं। मतलब वह, आ, ये जम्मू कश्मीर को छोड़ के पूरे देश में फिलहाल लागू था, लेकिन अभी क्या है, जम्मू कश्मीर तो अब वो विशेष रहा नहीं, अब पूरे देश में ये लागू है। इसमें क्या है कि सार्वजनिक पूजा स्थलों प्रवेश को रोकना, परंपरागत धार्मिक दार्शनिक अन्य आधार पर स्पृहता, होटल दुकान सार्वजनिक स्थानों पर रोकना, अनुसूचित जाति के किसी व्यक्ति को बेइज्जत करना, अस्पताल शैक्षिक संस्थान हॉस्टल आदि में सार्वजनिक हितों के लिए प्रवेश से रोकना, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से अस्पृश्यता को मानना, ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत शामिल की गई हैं। तो इस प्रकार से अस्पृश्यता के समस्त रूपों का यहाँ समस्त रूपों को समाप्त करने की बात की गई है। अब देखते हैं आपका अगला और अंतिम अनुच्छेद, उपाधियों का अंत। ठीक है, तो उपाधियों का अंत की बात क्या है? जैसे होता क्या था कि पहले, मैं पहले भी इस, इसके बारे में बता चुका हूं कि बहुत सारे व्यक्तियों को तमाम प्रकार के उपहार दिए जाते थे, जैसे महाराजा, राज बहादुर, राय बहादुर, राज साहब, दीवान बहादुर आदि, ये सारे उपनाम दिए जाते थे, ये सारे उपाधियां दी जाती थी अंग्रेजों के द्वारा या उससे पहले मुगलों के द्वारा भी दी जाती थी। ठीक है, और ये सभी क्या है, ये समानता के अधिकार का उल्लंघन है। ठीक है, ऐसा माना जाता है। तो इसमें क्या किया गया कि चार मुख्य प्रावधान किए गए, और इसमें क्या गया, अठारह एक, अठारह एक में क्या बोला गया, निषेध करता है कि राज्य सेना या विद्या संबंधी सम्मान के सिवाय और कोई उपाधि प्रदान नहीं करेगा। अब इसका ये मतलब नहीं कहीं किसी की सरकार है तो फलाने को ये अधिकार, फलाने को कुछ नाम दे दें, ढेमका को कुछ नाम दे दें, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। ठीक है, अठारह दो क्या कह रहा है, भारत का कोई नागरिक विदेशी राज्य से कोई उपाधि प्राप्त नहीं करेगा। ठीक है, ये प्राप्त नहीं करेगा, अठारह दो में कहा गया। और अठारह तीन में क्या कहा गया कि कोई विदेशी राज्य के अधीन लाभ या विश्वास के पद को धारण करते हुए किसी विदेशी राज्य से कोई भी उपाधि राष्ट्रपति की सहमति के बिना स्वीकार नहीं करेगा, शर्त लगा दी गई। ठीक, अब अठारह चार में क्या कहा गया, अठारह चार में बात की गई कि राज्य के अधीन लाभ या विश्वास का पद धारण करने वाला कोई व्यक्ति किसी विदेशी राज्य से या उसके अधीन किसी रूप में कोई भेंट, उपलब्धि या पद राष्ट्रपति के सहमति के बिना स्वीकार नहीं करेगा, ये इसमें जोड़ दिया गया। हालांकि उन्नीस सौ चौवन में जो स्थापित किया गया एक पुरस्कार भारत में नागरिक जो अवार्ड है, सिविल अवार्ड है, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, पद्मश्री, ठीक है। न्याय, उच्चतम न्यायालय जो सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के अनुसार इन्हें पुरस्कार न मानकर उन्हें पुरस्कार माना गया, ना कि उपाधि, ठीक है। तो इसीलिए देखिए इन्हें उपाधि शब्द इस्तेमाल नहीं किया जाता, पद्म पुरस्कार बोला जाता है, ठीक है, इन्हें उपाधियां नहीं दिया बोला जाता, ठीक है। हालांकि ये जो पुरस्कार प्राप्त होते हैं, ठीक है, व्यक्ति अपने नाम के उपसर्ग या प्रत्यय यानी कि नाम के पहले या अंत में नहीं लगा सकते, ऐसा नियम है, ठीक है। सामान्यतः जो कुछ लोगों का आप देखे हो कहीं कहा जाता है कि पद्म भूषण प्राप्त फलाने फलाने या पद्मश्री प्राप्त फलाने फलाने या फलाने फलाने पद्मश्री प्राप्त, तो ये नाम करना गैर कानूनी है, इस तरह का लिखना आप उसे लिख नहीं सकते अपने नाम के आगे, सिवाय जो शिक्षा के क्षेत्र में प्राप्त हैं उनके अलावा, जैसे डॉक्टर वगैरह आपको प्राप्त होते हैं उपाधियाँ पीएचडी करने के बाद। तो यह आपका यहाँ पर समाप्त होता है समानता का अधिकार अनुच्छेद 14 से 18 तक। उम्मीद करता हूँ मैंने समझाने का प्रयास किया वो सफल रहा होगा। और इसके बाद हम अब अगली वीडियो में कोशिश करेंगे कि सारे अधिकारों को एक बार में ही समाप्त कर देंगे, 19 से लेकर 32 तक प्रयास किया जाएगा। चूँकि वीडियो लंबी नहीं करना चाहता इसलिए आप लोग बने रहिए और जो वीडियो बता रहे हैं जिस हिसाब से मैं जिस हिसाब से व्याख्या कर रहा हूँ आपको इससे ज़्यादा कुछ बाहर जाना नहीं है। और पॉलिटी की खास बात होती है, देखिए ये समझ का विषय होता है, बार बार पढ़ेंगे समझ अच्छी बनेगी। आप प्रश्न कितना भी घुमा के पूछे, अगर एक बार आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, आप समझ गए हैं, तो वह प्रश्न आपके लिए काफ़ी आसान होने वाला है। तो चलिए देखते रहिए, धन्यवाद।